नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डेली सुबह छः बजे हम आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करा रहे हैं। तो आज हम देखेंगे आज की यानी कि 29 सितंबर 2020 की करंट अफेयर पर आधारित कुल जो है वो 10 प्रश्न और एक प्रश्न पिछली करंट अफेयर से हम आपसे भी पूछेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है, विश्व पर्यटन दिवस किस दिन मनाया जाता है? चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो 27 सितंबर को मनाया जाता है। हर साल इसकी थीम भी होती है। इस साल की थीम क्या है? तो पर्यटन और ग्रामीण विकास इसकी थीम है। ध्यान रखिएगा, पर्यटन और ग्रामीण विकास, क्योंकि जो प्रश्न आपके आते हैं वो अधिकतर थीम से ही पूछे जाते हैं। और यदि बात करें इस वर्ष का जो पर्यटन दिवस है वो आपका कोविड नाइन्टीन के बीच आया है, तो ये भी इसमें जोड़ा गया एक्स्ट्रा कि दुनिया भर में या दुनिया भर के जो लोग हैं उनमें आपसी समझ बढ़ाने के साथ-साथ एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति समझने में भी जो है वो सहायता हो सके, तो ये भी इसमें जो है वो ऐड किया गया है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस दिग्गज बीजेपी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री का 82 साल की उम्र में निधन हो गया है? चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो जसवंत सिंह आपका सही हो जाएगा। ये बयासी साल के थे, ये ध्यान रखिएगा, इनका नाम ध्यान रखिएगा। और बीजेपी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं, ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इसके साथ साथ जो जसवंत सिंह जी हैं, इन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री जो अटल बिहारी वाजपेयी थे उनके नेतृत्व वाली जो एनडीए सरकार थी उसमें 1996 से सन 2004 के बीच रक्षा, विदेश और वित्त जैसे जो मंत्रालय हैं उसकी जिम्मेदारी भी संभाली थी। तीसरा प्रश्न है, अमेरिका की एक संघीय अदालत ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के किस ऐप को प्ले स्टोर पर बैन के आदेश पर रोक लगा दी है? चार ऑप्शन है, बताना है कौन सा सही होगा। तो टिकटॉक आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अमेरिकी जो संघीय जज है उसने देश में मध्य रात्रि से जो चीनी वीडियो शेयरिंग ऐप है टिकटॉक, इस पर बैन लगाने के जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन है उनके फैसले को स्थगित कर दिया है। ट्रंप ने जो है, यानी कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, इन्होंने हाल ही में जो टिकटॉक ऐप थी उसको बैन करने का आदेश जो है वो दिया था। देखते हैं अपना अगला प्रश्न, चौथा, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ए I F F के वर्ष के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में निम्न में से किन दो खिलाड़ियों को चुना गया है? चार ऑप्शन है, बताना है कौन सा सही होगा। तो गोलकीपर गुरप्रीत सिंह संधू और महिला मिडफील्डर संजू। तो अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ जो है इसके वर्ष के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में इन दोनों खिलाड़ियों को चुना गया है। नाम ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
पांचवा प्रश्न है, टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन ने भारत सरकार के खिलाफ कितने करोड़ रुपए का टैक्स केस जो है वो जीत लिया है? इस पर बेस्ड मैंने एक प्रश्न कराया था। बात करें उत्तर की तो बीस हजार करोड़ आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं छठा, विश्व मूक बधिर दिवस वर्ल्ड डीफ डम्ब डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? चार ऑप्शन है, बताना है कौन सा सही होगा। तो 26 सितंबर आपका सही हो जाएगा। और 1958 से, ये चीज़ भी ध्यान रखिए, 1958 से विश्व मूक बधिर दिवस की शुरुआत जो है वो की गई थी। देखते हैं अपना अगला प्रश्न सातवां, हाल ही में किस राज्य ने गैर संचारी जो रोग हैं नियंत्रित करने से संबंधित सतत विकास लक्ष्यों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए United Nation Inter Agency Task Force award जीता है? चार ऑप्शन है, बताना है कौन सा सही होगा। तो केरल राज्य ने जो है वो जीता है। अगला प्रश्न देखते हैं आठवां, हाल ही में किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को उनके लंबे अनुभव के कारण बीसीसीआई ने सीनियर महिला चयन समिति का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, नीतू डेविड जो है इन्हें चुना गया है। बीसीसीआई ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर नीतू डेविड जो है इनको इनके लंबे अनुभव के कारण सीनियर महिला चयन समिति का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया है। वर्तमान में अगर बात करें तो यूपी की यानी उत्तर प्रदेश की सीनियर महिला टीम की मुख्य कोच जो है ये हैं। नौवां प्रश्न देखते हैं, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराने वाले संस्थान आकाश एजुकेशनल सर्विसेज लिमिटेड यानी कि ए ई एस एल ने हाल ही में किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करने की घोषणा जो है वो की है? चार ऑप्शन है, बात करें उत्तर की तो युवराज सिंह आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अपना अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। प्रश्न क्या है आपका कि विश्व बैंक ने हाल ही में किस देश में सुरक्षित पानी और स्वच्छता के लिए 200 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो आपका बांग्लादेश बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। तो बांग्लादेश के लिए आप कह सकते हैं 200 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी प्रदान की गई है। अब देखते हैं वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो कल की करंट अफेयर से आज का आपके लिए प्रश्न क्या है कि 27 सितंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है?
विश्व डाक दिवस, विश्व महिला सुरक्षा दिवस, विश्व पर्यटन दिवस या विश्व चुनाव दिवस। One two three four option direct भी टाइप करके आप अपना आंसर जो है वो बता सकते हैं यदि आप पूरा टाइप करना नहीं चाहते हैं। बात कर लेते हैं कल की Current Affairs में पूछे गए प्रश्न के सही उत्तर की, तो आपका 2000 रन जो है वो सही हो जाएगा। इसी के साथ हमारी आज की Current Affairs समाप्त होती है। आज वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.